श्री नाजी गुरुजी को अलग आदेश, मा भगवती को अलग आदेश, राची वाले भैरभ बाबा को अलग आदेश, आप सभी को आदेश आदेश साधकों के पास धन की बड़ी कमी रहती है, मैंने देखा है, कुछ तो इसलिए भी होते हैं, क्योंकि वो अपने कर्म से पीछे हट जाते हैं, कर्म से बचने के लिए बहुत लोग साधना में आया जाते हैं, ठीक है, जैसे हम लोगों के अगोरपंत में कहावत है, कि अगर सौ अगोरी हैं, तो उसमें से 50 अपनी धर्म पतनी से उत्पीडित होकर के आते हैं, मतब परिवार से, ठीक है, बाकी जो आधे बचते हैं, वो कोई क्राइम करके भागे होते हैं, तो वो समाज और पुलिस की नजर से बचने के लिए भागते हैं, कुछ ऐसे होते हैं, जो शरा साधक इतनी तरह की साधनाएं करता है, कि धन की साधना करने का उसके वास समय नहीं रहता है, जो एक तो वो साधक होता है, जो विश्व के लिए साधनाएं करता है, जो और लोगों की भलाई हो ऐसी साधनाएं करता है, तो ऐसी साधनाएं करने में उसके अपने धन का आदेव की जिससे की आपका धन भाव जो है वह स्टेपल रहे क्योंकि हमेशा मैंने बोला है कि अगर आपको कि स्प्रिच्वालिटी में आगे बढ़ना है तो आपका मैटेरियल लाइफ अच्छा होना चाहिए देखें आप अगर सनातन धर में जाएंगे ना तो जो रिशी है तो रिशी हमेशा शादिश उदा होता है था कर्के हमेशा शादिश उदा होता है कोई आप ब्रह्मचारी एक हनुमान शिको अजय को पर सुगिंधिति बहुते थे देव-देवता-गन lifespan शोंष सब की धर्म पत्नियां होती थी तो उसके माध्यम से यह बताया गया कि हमेशा वह जो बैलेंस है युनिवर्स का उसको मेंटेन करना चाहिए कुछ लोग इसमें यह जो मेंटेनेंस है इसमें पुराने जीवन में इन्होंने अपना कर्म काट लिया है तो वह इस जीवन काल में ब्रह कृट प्रम्पचारी बन गए कैंषब कर्म करें ब्रहुत्त कर्म ठुम मतर होता है साधना पद्ट खूद लेने से कोई थाइदा नहीं होता है तो अगर आपको आगे बढ़ना है तो आपका मैंटेरिअर्ई एपसे दूसरा धर्ण क्योंकि आज के डिक में सदोर से तो आपको मिलता रहे तो आपका मेंटल लाइफ भी ठीक रहेगा और जैसे मेंटल आपका सही हुआ आप स्प्रिच्वालिटी में निश्विकर होकर के जा सकते हैं तो आज से दिपावली तक मैं कई ऐसे वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं क्रंवणत तरीके से आपको सअधिनाय बताऊंगा आपने बीच में छोड़ा तो मेरा उसमें कोई साभागिता नहीं हो गार मैं ठिसन बता रहा हूं वैसे अभी से ले कर कर के आप दिपावली तक सदमा करें दिपावली के बाद बहुत तरीके से आपके पास धन इह एक मजाख है क्योंकि शंक्क जो है वे लक्ष्मी का भाई है वह समुद्रमंथन में निकलाता है है कि हम में से बहुत सारी साधाक माता लक्षमी करते मा भगवति देवी दुरगा है ठीक है वह भगवती हैं और उनका सारा रूप है लेकिन हर रूप को अलग-अलग तरीके से पूजना चाहिए लक्षमी को अगर आप मा के रूप में पूजेंगे तो वह आपको स्नेह देगी आप अपनी मा से किस चीज की अपएक्शा करते हो सिर्फ स्नेह अगर आपको चाहिए तो आप लक्षमी की पूजा मा के रूप में करो पद्नी की रूप में आप इनकी पुजा कर नहीं सकते हैं, क्युकि वो फिर आपकी साभागी हो जाएंगी मता आपका जो उनका ठीक है यह जरूरा नहीं कि उनका जो है फो आपका तीसरा रूप होता है जो कि विश्वामित्र ने अपने एक तंत्र में बताया प्रेमिका के रूप में अगर आप लक्षमी को स्तापित करते हैं साधकों के लिए बोल रहा हूं करें तो वह आपके घर से बंद जाती है क्योंकि प्रेमी प्रेमिका के ऐसा संबंद होता है जो की एक दूसरे पर सबकुछ निचावर करते हैं एक विशय और है मैंने पहले भ से यह शरीर नहीं है ठीक है तो आप अगर शब्द प्रेम समझे तो उस भावना से जुड़े उस consciousness से जुड़े ठीक है तो प्रेम का भाव अगर आपका लक्षमी के प्रतिम है तो फिर लक्षमी आपके घर में बंद के रहेगी इसका एक अगर केरी तंद्र प्रयोग है जो मैं आपको जब आप उसके लिए तयार हो जाएंगे तो मैं आप लोगों को बताऊंगा अभी क्या है अभी अगर आप ऌत हैं तो आपके लिए मंत्र है ठीक है वह मंत्र है ओम श्री आप एक कमल गट्टे का माला ले लीजिए और आज से 45 दिन तक सिर्व इस मंत्र का जाब कीजिए कमल गट्टे के माला से ओम श्री लक्ष्मी नर्सिम्हाय नमाहा एक तस्वीर रख लीजिए जैसे आप अपने पूजा घर में पूजा करते हैं उसी तरीके से इस मंत्र का पूजा करने बोलिए आप जैसे लक्ष्मी की पूजा कर रहे हैं तो इसको बैलेंस करने के लिए घर में विश्नु का पूजा होना बहुत अनिवारे है तो लक्ष्मी विश्नु का पूजा किस मंत्र से होगा ओम लक्ष्मी पति विश्नु कृपादाय नमाहा ओम लक्ष् सादक हैं तो आप लक्षमी की सादना करेंगे और आपके जो पती हैं वो विष्णु की सादना करेंगे ठीक है ऐसे सही यही रहता है कि जो मर्द हो वो लक्षमी की सादना करेंगे तो यह पहला चरह है इस चरण में और लक्षमी को माता के रूप में नहीं बलकि उनका आवाद कर रहे हो नरसिम के की पत्नी के रूप में ठीके तो वह पत्नी सुरूप में आएंगी उसके बाद कालांतर में हम लोग और तंत्र मंत्र और यyst करेंगे जिससे वो एक प्रेमिका के भाव से आपके घर में ठहर जाएगी, देगो, अभी हम लोग पहला चरण में मंत्र का प्रयोग करना है, मंत्र का प्रयोग क्या होता है, मंत्र का प्रयोग निवेदन होता है, ये परफेक्शन लाने के लिए होता है, मतलब मंत्र से मैं आपको या कोई और बुलाएगा तो उसके पास इसलिए इस मंत्र ज़े 45 दिन में आप लक्षमी को अपने तरफ कीचोगे और विष्णु के साथ में पूझा इसलिए क्योंकि जहां विष्णु वी राजेंगे महां लक्षमी को आना मजबूरी हो जाएगा दूसरे स्टप में मैं यंत् जब मंत्र और यंत्र मिलेगा तो फिर तंत्र चलेगा और जब तंत्र चलेगा दिपावली की रात में उसके बाद आप बोलोगे कि हां रुद्रणाजी ने ऐसा एक साथना बताया कि मुझे धन की अब कोई कमी नहीं रह गई है तो दिवाली तक मान के चलिए हम लोग साथ साथनाएं करेंगे सातों साथनाएं करेंगे तो उसके बाद आपको कभी भी धन की कमी नहीं होगी देखे स्क्रीम के प्रचार आ रहा है मेरे किताब इससे मुझे धनाता है हैंडबुक पर पारनॉर्मल इंवेस्डिगेटर पूरे विश्व में Amazon, Flipkart या जित्ते भी ऑन- जरूरी है तो फिर WhatsApp मेंसेज किए मैं देख रहा हूं फिर से आप लोगों ने गैर जरूरी बातों के लिए WhatsApp का प्रयोक शुरू करती है मैं फिर से WhatsApp बंद कर तूंगा आज के लिए इतना ही मालक्समिया आप लोगों के क्रिपा बरसा है आदेश आदेश